हम लोग ट्रेन में सफ़र करते समय ये सिग्नल को तो ज़रूर देखते हैं, पर आपने कभी ये सोचा है कि ये सिग्नल को देखकर ट्रेन ड्राइवर ट्रेन के स्पीड को कैसे कंट्रोल करता है? और आपने कभी ये सोचा है कि ट्रेन ड्राइवर Red signal को पार कर जाए तो क्या होगा? देखिए, अगर ग्रीन सिग्नल है तो ट्रेन ड्राइवर ट्रेन को फुल स्पीड में ले जाएगा। अगर येलो सिग्नल रहेगा तो ट्रेन को 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ले जाएगा और अगर डबल येलो है तो 60 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ले जाएगा। और अगर सिग्नल रेड है तो locopilot को सिग्नल से पहले ट्रेन को रोकना पड़ेगा, क्योंकि Red signal क्रॉस करने पर कुछ भी हादसा हो सकता है। इसलिए अकॉर्डिंग टू रेलवे, मतलब रेलवे के नियम के अनुसार, चाहे आंधी आ जाए या तूफान आ जाए, Red signal को क्रॉस नहीं करना है। ये तो locopilot पर निर्भर करता है कि वो Red signal से पहले कितनी दूरी पर ब्रेक लगाएगा। अगर मान लीजिए ट्रेन बाय चांस सिग्नल को पार कर जाती है तो इसको कहते हैं एस पी ए डी, मतलब सिग्नल पासिंग एट डेंजर। इसके लिए रेलवे बोर्ड की तरफ से दंड निर्धारित किया जाता है। इसमें कोई भी रेलवे के अधिकारी ट्रेन ड्राइवर को सपोर्ट नहीं कर सकता है। रेलवे बोर्ड का पहला दंड होता है रिमूवल फ्रॉम सर्विस, यानी सेवा से हटा दिया जाता है। और दूसरा दंड होता है कंपलसरी रिटायरमेंट, अनिवार्य सेवानिवृत्त, मतलब ट्रेन में ब्रेक पावर कम होगा तो ट्रेन सही जगह पर नहीं रुकेगा, तो इसके लिए रेलवे की तरफ से रिडक्शन टू लोअर ग्रेड का दंड निर्धारित किया जाता है। locopilot का पिछला रिकॉर्ड कितना भी अच्छा हो, लेकिन रेलवे का नियम सभी पर लागू होता है, मतलब दंड मिलना तय है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना मत भूलना और प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो और बगल वाले घंटे को भी दबा दो और कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लगा। और इससे पहले मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाया हूँ, अगर उसे नहीं देखे हो तो उसे भी जाके देख लो, वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो और नॉलेजेबल भी है। Thanks for watching, bye bye.